कि हैपी होली और यह फेस्टिवल कलर्स का है और हम चाहते हैं कि आपके पोर्टफोलियों में भी नीला और हरा रंग चड़े और इसलिए मैं इस बार भी हड़ साल होली पे लाता ही हूं पिक्स और हर फेस्टिवल्स पे करने के लिए हम पिक्स लाते हैं और इस बार में वापस से लाँगा मैं इस बार और वापस से आपको एक चीज़ और बता रहा हूं कि एक तारीक को भी हम लोग जब न्यू फैनाचल यह राता तब भी भी पिक्स लाते हैं और अभी पिक्स लाने के रीजन्स भी बहुत सारे है जब मार्केट में हमने देखा भी में काफी करेक्ट किया कई सारे स्टॉक्स है एवरेज में 30% 25% करेक्ट के उपर के लेवल से जो लग रहा था हमारे ओवरॉल सिस्टम में की फ्रॉथ है स्मॉल क्या में बड़ने चीज और कहुंगा इस बार जो नंबर्स आ रहे हैं और कई बार ऐसा होता है कि मार्केट कैप वाइज अब इंडिया में मिट कैप और स्मॉल के काफी लेवल चेंज हुआ है इनफेट असी हजार नभी हजार करोड की कंपनिया अब मिटकाप की की काट काटिकरी में आने लगी है और स्मॉल क्याप मिपीश अजार करोड की कमपनी आपके लेख क्या आया हूं और पहला स्टॉप है केना मेटल इंडिया एक MNC कंपनी इन फैक्ट युएस की केना मेटल इंकॉर्पोरेटेड की 75% सब्सेडियरी एक बहतरीन कंपनी जो बेसिकली कारबाइट टूल्स बनाती है और स्ट्राइशल परफस मशीन बनाती है ऑटो मोटिव जिस सेक्टर में काफी बुलिश हूं डिफेंस अगेंड वरी स्ट्रॉंग सेक्टर रेलवेज इंफ्रा जेनरल इंजिनरिंग तो जो कंपनी ऐसे सेक्टर को केटर करती है और एक MNC कंपनी और एज ओल कंपनी की बी आप अपनी बी सब्सक्राइब है और इसका टारगेट का लिए स्टाइब को लिया जा सकता केना मेटल इंडिया है तो पहला स्टॉक केना मेटल इंडिया अब मैं दूसरे स्टॉक पर आता हूं वो भी के से ही है और वो है कोवाई मेडिकल अगें वन अफ माई ओल्ड रेकमेंडेट स्टॉक्स और यह स्टॉक भी काफी चला इंफैक नीचे के लेवल से और मिल रहा है सो दूसरी बात एक और होटेल स्टॉक्स हॉस्पिटल स्टॉक्स रियल स्टॉक्स कहने का मतलब जहां पर रियल स्टॉक्स में देखा और होटेल स्टॉक्स बढ़िया चल रहे हैं और हॉस्पिटल स्टॉक्स क्योंकि रियल एस्टेट की रिप्राइजिंग हो रह आपके सामने आगे आने वाले पांच पिक्स में से वह भी है बट हॉस्पिटल स्टॉक्स ओवर ओल काफी महेंगे पी मर्टिपल्स में चल रहे हैं ग्रोथ भी अच्छी आ रही है सारे स्टॉक्स में बट मैं जो कुभाई मेडिकल लाया हूं उसका रीजन है कि यह सस्ता वा स्टॉक्स में भी है जो कि यूनिक सर्विस है तो मुझे लगता है कि यह स्टॉक हेल्थ केर वाला स्टॉक एडुकेशन वाला स्टॉक यह अच्छा करेगा और 26 के पी मल्टिपल पर यह स्टॉक्स मुझे बहुत महेंगा नहीं लगता है और रोई रोसी भी 17-18% के लगब भी ठाक सा होल्ड करते हैं पांच्छे परसेंट के लगब होल्ड करते हैं और इस बार डियस्पी हेल्थ केर फंड ने डिसेंबर के कॉर्टर में एड भी किया है तो आई फिल कि स्टॉक को इन लेवल्स में लिया जा सकता है और बियानिस सो सत्तर के टांगेट के लिए उपर के लेवल से करेक्टेट स्टॉक मिल जाए तो सोने पर स्टॉक आगा है तो यह आपके पोट्फोलियो में नीला रंग आड करेगा आने वाले महिनों में तो आर्पीजी लाइफ साइंस जिसका पुराना नाम वहा करता था सर्ल इंडिया और इस स्टॉक के यूनिक च आती है इंटरनाशनल फॉर्मिलेशन में भी है इससे भी रेविन्यू आती है बट ओवरॉल एक चीज़ और जो इनके ब्रैंड से कुछ एजरॉन मॉफेटिल लोमितिल यह सब काभी पॉपलर ब्रैंड्स है तो नेफ्रोलोजी ओंकोलोजी इन सब में गैस्ट्रों में सब में का प्रेजन्स है अब 32-33 परसंट की रिटन और कैपिटल इंप्लोई 25 परसंट की रिटन ऑन इक्विटी 27-28 परसंट की ग्रोथ की क्या अगर पिछले तीन साल की प्रोमोटर्स की स्ट्रॉंग शेरॉल्डिंग एक जीरो डेट कंपनी नीडलेस तो से दैट बट एक और और बढ़िया बात प्रोमोटर्स की शेरोल्डिंग के बाद एक पूरा भरोसा है और रिनाउंड शेरोल्डर्स कुछ पुछ पब्लिक शेरोल्डिंग में दिखते हैं तो उससे भी कॉंफिडेंस आता है तो आर्पीज लाइफ साइंस वास थर्ड स्टॉक चौता स्टॉक है प्रेम इंडस्टॉज अगें काफी बार मैंने स्टॉक को जेंस साथ के जैन्स में बी कवर किया है मैंने कई वार YouTube चैनल पर भी स्टॉक को रेकमेंड किया है और अब वापस से इस टॉप रेकमेंड करने का रीजन यह है कि यह उपर के लेवल से करेक्ट हुआ है मुझे वैलेशन के लियाद से बहुत बढ़िया लगता है फंडामेंटल के लियाद से बहुत बढ़िया लगता है पेडिग्री वाइस बहुत बढ़िया लगता है आप देखें ऑटोमोटिफ और ऑटो इंसिलरी स्टॉक्स बढ़िया करी रहे तो ऑटो इंसिलरी स्टॉक्स में automotive lighting और signaling equipment बनाने वाली rearview बनाने वाली टू-wheeler और फोर-wheeler के लिए कंपनी काम करती है और अच्छा गासा इनका market share है 27-28% का market share इनका in fact hold करते हैं टू-wheeler headlamp markets में और अच्छा गासा यह increase भी कर रहा है तो अठारे के P multiple पे stock सस्ता है 27% का return on capital employee return on equity 20%-1.5% का dividend yield 23% की profit की क्या अगर एक zero debt company almost negligible debts प्योत्रों सी score is very good in fact quarterly results भी बढ़िया आई रहे हैं कंपनी के 32 करोड के पैट के सामने 40 करोड का पैट था December quarter की मैं बात कर रहा हूं और promoters की strong shareholding के बाद FIS-DIS भी ठीकठा gold करते एक अपनी में तो करीब 3-4% FIS-DIS ने बढ़ाया भी है तो मुझे लगता कि इस टॉक पर बिल्कुल ध्यान देना चाहिए और यह stock को भी आप 300 के टार्गेट के लिए खरीच सकते हैं एक है stock ITDC इंडियन टूरिज्म डेवलप्मेंट कॉर्परेशन जो की टूरिज्म रिलेक्टेड स्टॉक है होटेल रिलेक्टेड स्टॉक है मैंने बोला ही था कि एक सब्सक्राइब बहुत ज्यादा प्रॉफिट्स नहीं कमाती है अगर आप इमल्टिपल को देखेंगे तो आपको महंगा नहीं है सबसे बढ़िया बात इस टॉक की में जो लगती है वो है कि इस एक तो सब्सक्राइब करती है आज पर्सेंट्स टाटा गुर्प की इंडियन में जाती है अगे आने वाला बड़ा ट्रीगर है तो मुझे लगता कि स्टोक को भी बिल्कुल इन लेवल्स में लिया जाए और टार्गेट में में 900 रुपएगा टार्गेट देरों पहला टार्गेट 825 का दूसरा टार्गेट 900 रुपएगा तो ओवरॉल पांच स्टॉक्स मैं ने दे दिये आर्पीजी लाइफ साइंस कुवाई मेडिकल फियम इंडास्ट्रीज आईटी डी सी और के नमेटल यह पांच स्टॉक्स है जो की होलिपिक्स के तोर पे ट्रेट्ट्टूप की रिसर्च टीम की तरब से यह स्टॉक्स हम आपको गिफ्ट करते हैं थैंक्यू सो मच्छ वंस स्टॉक्षण है यह हिंक्यू भी होले स्ट्विक्स के लिए मैं यह होई भी होले चॉले